Hello friends, welcome to motivation is my motto और मैं हूं Pragati Vishwa. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे attitude के ऊपर और साथ ही जानेंगे वो बातें जो आपके attitude को बनाती हैं एक मैग्नेटिक पर्सनालिटी। तो चलिए देर किस बात की है, करते हैं शुरू से शुरू। तो सबसे पहले अब हम जानते हैं कि एक्चुअल में attitude होता क्या है। तो देखिए, अगर हम आम बोलचाल की भाषा में बात करें तो attitude हम किसे कहते हैं? वेल, आप कहेंगे कि जब हम किसी से मिलते हैं और किसी को हम कोई बात कहते हैं और सामने वाला हमें बड़ा गंदा सा रिएक्शन देता है या फिर कहता है चल चल शक्ल देखिए क्या, इस तरह की कोई बात कहता है, तो हमें लगता है कि सामने वाले बंदे में बड़ा attitude है, देखो वो कितना खुद को बनता है। तो इस तरह के जो गंदे रिएक्शंस होते हैं उन्हें हम कहते हैं attitude. जबकि अगर सच्चाई में देखा जाए तो इसे attitude बिल्कुल भी नहीं कहते हैं, इसे कहते हैं insolence यानी कि बदतमीजी। तो अब आपके मन में सवाल उठेगा कि अगर ये बदतमीजी है तो attitude क्या है? तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि attitude का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है। तो देखिए, अगर हम attitude की बात करें तो उसका मतलब होता है किसी भी चीज़ को सोचने का या एक्सपीरियंस करने का एक खास नज़रिया। आप इसे मनोवृत्ति, दृष्टिकोण यानी कि पॉइंट ऑफ व्यू भी कह सकते हैं। इसके अलावा आप इसे रुझान यानी कि इंक्लिनेशन भी कह सकते हैं। तो चलिए एक एग्जाम्पल समझते हैं कि attitude क्या होता है। देखिए, attitude दो तरीके का होता है, एक होता है पॉजिटिव attitude और एक होता है नेगेटिव attitude. पॉजिटिव attitude का मतलब होता है कि आपका झुकाव उस चीज की तरफ है। जैसे कि आपने कहा कि मेरा attitude बहुत पॉजिटिव है क्लीनलीनेस को लेकर, यानी कि सफाई सुथराई को लेकर मेरा attitude बहुत पॉजिटिव है। इसका मतलब होता है कि मुझे साफ सुथरी चीजें और सफाई सुथराई बहुत अच्छी लगती है। बट अगर आप कहते हैं कि आ, मेरा attitude क्लीनलीनेस को लेकर पॉजिटिव नहीं है, तो उसका मतलब है कि आप किसी भी गंदी सी जगह में रह सकते हैं, कहीं भी गंदी जगह बैठ सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसे कहते हैं attitude कि आप किसी चीज़ के बारे में किस तरह से सोचते हैं उसे एक्चुअल में हम कहते हैं attitude. तो अब आप समझ गए होंगे कि attitude एक सोचने और समझने का नजरिया है और ये दो तरीके का होता है। तो अब बात आती है कि attitude में वो कौन सी बातें होती हैं जो आपकी पर्सनालिटी को मैग्नेटिक बनाती हैं। तो चलिए ध्यान से सुनिएगा मेरी इन पॉइंट्स को। सबसे पहला पॉइंट आता है पॉजिटिव attitude, यानी कि आपको हमेशा एक अच्छा वेल बिहेव attitude रखना चाहिए, यानी कि आपको कभी भी किसी के साथ मिसबिहेव या बदतमीजी नहीं करनी चाहिए।
ऐसे करने के कई रीजंस हो सकते हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि जब आप किसी के साथ मिसबिहेव करते हैं या बदतमीजी करते हैं तो क्या होता है कि सामने वाले के मन में आपके लिए एक बहुत अच्छी इमेज नहीं बनती है और बदतमीजी करने वाले लोगों को लोग कभी भी अच्छा नहीं मानते। हो सकता है कि आपने किसी के साथ कहा चल चल शक्ल देखिए अपनी, तो हो सकता है आपके फ्रेंड्स आपके इस रिएक्शन को देखकर हंस दें, बट कभी भी उनके मन में आपके लिए रिस्पेक्ट नहीं आएगी। दूसरी बात यह है कि जब आप किसी के साथ मिसबिहेव करते हैं तो आप ना केवल अपनी इमेज खराब करते हैं सोशली, बल्कि आप अपने साथ साथ अपनी फैमिली की इमेज को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। क्योंकि जब आप कुछ रिएक्ट करते हैं, जब आप कुछ बिहेव करते हैं, तो उसमें आपकी अपब्रिंगिंग दिखाई देती है। तो जब आप किसी के साथ मिसबिहेव करते हैं या बदतमीजी करते हैं तो दिखाई देता है कि आपकी अपब्रिंगिंग कितनी थर्ड ग्रेड या फिर लो ग्रेड है। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपके पेरेंट्स के पास कितना पैसा है या वो कितने पावरफुल है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि उन्होंने आपकी अपब्रिंगिंग कितनी थर्ड ग्रेड की है, ये आपके attitude से या आपके रिएक्शन से पता चलता है। दूसरी बात यह है कि कई बार क्या होता है कि किसी इंसान को देखकर आपको अच्छा फील होता है तो आपका attitude उसे लेकर पॉजिटिव हो सकता है। कई बार क्या होता है कि सामने वाले को देखकर आपको अच्छा नहीं लगता तो आपका attitude उसे लेकर नेगेटिव हो सकता है। बट that doesn't mean कि आप उस इंसान को देखकर एक खराब सा रिएक्शन दें या उसके मुंह पर ये जाहिर कर दें कि मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है, अपनी शक्ल मत दिखाइए, हाँ ठीक है निकल ले। इस तरह के जो गंदे से रिएक्शंस होते हैं कभी भी किसी को नहीं देने चाहिए, क्योंकि देखिए किसी को पसंद करना या ना पसंद करना आपकी पर्सनल चॉइस हो सकती है, लेकिन सही तरीका यह है कि आप किसी के साथ भी बहुत अच्छे से पेश आएं। हाँ, आप किसी के साथ बदतमीजी कर सकते हैं तब जब सामने वाला आपके साथ बदतमीजी करे तो, लेकिन उसमें भी ध्यान रखिएगा कि आप कभी भी बदतमीजी अपनी तरफ से ना करें। और ऐसा नहीं कि आप सोचें कि ये तो बड़ा अच्छा attitude है, मैं किसी को भी कुछ भी कह दूंगा बड़ा मजा आएगा। तो इस तरह का जो सोच है, इस तरह का जो आपके दिमाग में जो कीड़ा कई बार उठता है, उसको हमेशा करने से अवॉइड कीजिए, क्योंकि ये attitude नहीं, ये बदतमीजी कहलाती है। तो attitude और बदतमीजी के बीच के डिफरेंस को समझिए। इसी के साथ साथ इस तरह के जो मिसबिहेवियर वाला attitude होता है वो आपको बहुत ही शैलो पर्सनालिटी साबित करता है, आपको बहुत ही एक खोखला इंसान साबित करता है। तो इस तरह की बातों से मैं अगेन कहूँगी कि बचना चाहिए, क्योंकि जब किसी भी इमारत की जो नींव है, किसी भी इंसान का अगर फाउंडेशन ही करेक्ट नहीं होता तो उसकी पर्सनालिटी अपने आप में ज़ीरो हो जाती है। फिर आप चाहे अपनी बॉडी पे, अपने लुक्स पे, अपने कपड़ों पर कितना भी मेहनत क्यों ना करें, लोग कभी भी आपको अच्छा नहीं मानेंगे।
पॉइंट नंबर टू है कि अगर आप इंपॉर्टेंट फील करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि लोग आपको पसंद करें, आपकी बातों को इंपॉर्टेंस दें, उन्हें सुने, तो एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि जैसा आप लोगों से चाहते हैं वैसा attitude आपको अपने अंदर लाना होगा। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको इंपॉर्टेंट समझे, आपकी बात सुने, तो आपको भी लोगों को उतना ही इंपॉर्टेंट समझना चाहिए, उतना ही उनकी बातों को ध्यान से सुनना चाहिए। चलिए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आप किसी इंसान के पास गए, आपको वो इंसान बहुत अच्छा लगता है, आप जब उसके पास बैठे तो वो बस अपनी अपनी बारे में बातें कर रहा है, अपने बारे में बता रहा है कि मैं ऐसा करता हूँ, मैं वैसा करता हूँ। उसने आपके बारे में ना तो कुछ जानने की कोशिश की, ना आपसे कुछ पूछा, और आप वहाँ से उठ के चले आए। तो ऐसे किसी इंसान के पास बैठकर आपको अच्छा लगेगा? आपको कभी अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि हर इंसान को किसी ऐसे इंसान के पास जाना अच्छा लगता है जहाँ पर उसको इम्पोर्टेंट फील हो, जहाँ पर उसको लगे कि हाँ कोई इंसान है जो उसकी बात को सुनता है, समझता है, उसको इम्पोर्टेंट फील कराता है। सेम आपकी सिचुएशन में भी है। अगर आप किसी इंसान को इम्पोर्टेंट फील नहीं कराएँगे, अगर आप किसी इंसान की बातों को इम्पोर्टेंस नहीं देंगे, तो वो इंसान कभी भी आपको इम्पोर्टेंट नहीं समझेगा। और अगर वो आपको कभी इम्पोर्टेंट नहीं समझेगा तो आप कैसे इम्पोर्टेंट किसी के लिए बन पाएँगे? तो इम्पोर्टेंट बात अगेन यही है कि अगर आप इम्पोर्टेंट बनना चाहते हैं तो दूसरों को इम्पोर्टेंस उतनी ही दीजिए जितनी इम्पोर्टेंस आप चाहते हैं कि दूसरों की लाइफ में आपकी हो। थर्ड और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट वो ये कि हमेशा लोगों के साथ एक स्माइल के साथ मिले, क्योंकि स्माइल जो होती है वो बड़ी मैजिकल चीज़ होती है। क्योंकि आपने नोटिस किया होगा कि जो लोग हमेशा मुँह बनाए सड़ू टाइप के रहते हैं उनको कोई भी पसंद नहीं करता, लेकिन जो लोग हमेशा स्माइल करते हैं उनके साथ हर इंसान को मिलना, बैठना या बात करना बहुत अच्छा लगता है। तो मैं अगेन कहूँगी कि smile is a very magical thing. तो हमेशा किसी के साथ जब भी मिलें, बात करें तो एक स्माइल के साथ ज़रूर मिले, क्योंकि लाइफ में देखिए प्रॉब्लम्स तो सभी के चलती रहती हैं। किसी को अपनी प्रॉब्लम्स में अगर आप इन्वॉल्व करेंगे तो ये एक बहुत अच्छी बात नहीं है, क्योंकि आपकी प्रॉब्लम्स आपकी अपनी है और आपको उन्हें खुद ही डील करना है। तो किसी के सामने अपनी प्रॉब्लम्स को जाहिर ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि हर इंसान कहीं ना कहीं अपनी प्रॉब्लम से जूझ रहा है। अगर आप एक बुरा सा मुँह बना के किसी के साथ बैठेंगे, कहेंगे मैं तो बहुत परेशान हूँ यार, ये टेंशन हो गई, और सामने वाला कहेगा यार ये तो रोता ही रहता है, इसके साथ कौन बैठे, तो कोई भी आपके साथ बैठना या बात करना पसंद नहीं करेगा। लेकिन अगर आप परेशान भी हैं और आप किसी के साथ बहुत मुस्कुरा के मिलते हैं और पूछते हैं और सब कैसा चल रहा है, बढ़िया है, तो सामने वाले को एक बहुत ही पॉजिटिव वाइब आती है आपके साथ मिलकर और उसे बहुत अच्छा लगता है। और यही एक बात होती है जो किसी की भी पर्सनालिटी को एक बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव पर्सनालिटी बनाती है।
साथ ही जो आपकी स्माइल होती है ना, वो आपको एक बेटर इंडिविजुअल दिखाने में भी बहुत हेल्प करती है। तो कभी ट्राई कीजिएगा, कभी मुंह बना के अपने आप को शीशे में देखिएगा और कभी एक स्माइल के साथ, आप देखिएगा आप हमेशा एक स्माइल के साथ बेटर लगेंगे। सो फ्रेंड्स, ये थी attitude और attitude से जुड़ी कुछ खास बातें जो हैं तो छोटी मगर इतनी मोटी हैं कि अगर आप इन्हें अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस करेंगे और इन्हें एग्जीक्यूट करेंगे तो आपकी लाइफ में चेंज डेफिनेटली आएगा। तो देर किस बात की है, करेंगे आज से ही इन बातों की प्रैक्टिस ताकि आपकी लाइफ भी एकदम सॉर्टेड हो जाए और हाँ, लोग आपके भी दीवाने हो जाए। तो उम्मीद करती हूँ मेरी बात आप तक पहुंची होगी और आपके मन के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बेशक कितने भी व्यस्त रहिए।